सो गाइस, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के V25 device के अंदर आप Device Control को बंद कैसे कर सकते हैं। काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे सर हमें device control by mistakenly on कर दिया, उसे बंद करना चाहते हैं, क्योंकि इसका कोई अगर हम यूज़ देखें तो नो डाउट इसको आपको पता होगा कि इसके अंदर कोई भी यूज़ नहीं है। ऐसे नॉर्मल क्लिक करेंगे तो क्रेडिट कंट्रोल ओपन होता है। इसके अंदर देख सकते हो क्या क्या चीज़ें ये एक टोए की तरह है, लाइक टैप टू यूज़ करने के लिए बोल रहा है, लेकिन अगर हम इसको यूज़ करके देखें तो नो डाउट इसके अंदर कुछ भी हमें यूज़ करने को नहीं मिलेगा, ऐसे नॉर्मल है। और अगर हम इसको बंद करना चाहें तो हम उसे बंद कैसे करेंगे गाइज? देखो गाइज, इसे बंद करने का ऐसा कोई बाय डिफ़ॉल्ट तरीका तो नहीं, लेकिन मैं एक तरीका बताऊंगा जो जेन्युइन है और आप उसकी मदद से ईजिली इसे स्टॉप्ड कर सकते हैं। तो इसे बंद करने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले तो मैं इसे इनेबल करने का तरीका बताता हूँ। इनेबल होता कैसे है, पहले सेटिंग को ओपन करिए, अबाउट से फ़ोन में जाइए, यहाँ पर एंड्रॉयड वर्जन पे दो तीन बार इस तरह से क्लिक करना, एक एक क्लॉक आ जाएगी इस तरीके से। मेरे फ़ोन के अंदर एंड्रॉयड थर्टीन रन कर रहा है, आपके फ़ोन में अगर ट्वेल्व रन कर रहा है तो आप ये दोनों क्लॉक को ले जाके सिंपल दोनों कांटों के एक साथ मर्ज कर दीजिए, ऊपर ट्वेल्व बजा दीजिए। जैसे आप ट्वेल्व पे कर देंगे तो आपके पास इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जैसे अभी मेरा एक बजाने पे आ रहा है, देखो अभी देखो थर्टीन इस तरह से आ रहा है, ट्वेल्व आपको ट्वेल्व पे बजाएंगे तब आएगा। जब ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा तब आप यहाँ पर आके इसको ऑन करेंगे तो ये ईजिली इनेबल हो जाता है ये Device Control. अब इसको बंद करने का प्रोसीजर ये तो नहीं है, अगर मैं इसको यहाँ पर कर दिया हूँ, अगर मैं इसको बंद करने की कोशिश करूँ तो फिर यहाँ से ये बंद नहीं होगा। देखो फिर से चालू हो गया। अब इसको बंद करने का एक ही तरीका है, अपने फ़ोन को फैक्ट्री डाटा रीसेट करना। ये जो सेटिंग्स है थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है क्योंकि इसके अंदर डाटा वगैरह डिलीट हो जाता है, बट यही एक लास्ट तरीका है जिससे हम इसे बंद कर सकते हैं। इसके लिए फ़ोन सेटिंग को ओपन करिए, सिस्टम सेटिंग के अंदर जाना है, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करके इराइज ऑल डाटा, जिसको हम फैक्ट्री रीसेट बोलते हैं, इसको कर देना। लेकिन ध्यान देना, जैसे आप इस फैक्ट्री रीसेट डाटा का यूज़ करेंगे, जब आपके फ़ोन के अंदर से प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स जो जो भी फ़ोटोज़ होंगे, कॉन्टैक्ट होंगे, सब डिलीट हो जाते हैं। लेकिन एक तरीका है जिससे आप इसको बैकअप रख लीजिए। वैसे तो इसके अंदर फ़ोन मेमोरी तो लगता नहीं है, लेकिन अगर आपके पास गूगल अकाउंट है दो तीन, तो आप उसके अंदर फिफ्टीन फिफ्टीन जी बी का आपको स्टोरेज मिलता है, उसके अंदर बैकअप रख सकते हैं, या किसी दूसरे फ़ोन में अपने बैकअप रख के अगर इसको बंद करना चाहते हैं तो वैसे तो कोई दिक्कत है नहीं इससे, लेकिन ज़्यादा इरिटेशन दे रहा है ये ऑप्शंस, तो आप नो डाउट इसी तरीके से बंद कर सकते हैं। बैकअप रख के आप इसको कंप्लीट रीसेट मारिए और हंड्रेड परसेंट वर्कड है। इससे आपका जो Device Control है प्रॉपर स्टॉप्ड हो जाता है, मीन्स की बंद हो जाता है। दोबारा अगर ऑन करेंगे तभी ये ऑन होगा। I think guys समझोगे कैसे इसका यूज़ करना है। फिर भी कोई कन्फ्यूजिंग होती है इसके रिगार्डिंग नीचे कमेंट सेक्शन है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर Instagram पर आ सकते हैं, हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।